हेलो दोस्तों, नमस्कार। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन टॉप हंड्रेड mcq का दूसरा भाग लेकर आपके साथ हैं। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या इक्यावन से। पिछले वीडियो में हमने पचास प्रश्न किए थे किए थे, बाकी बचे हुए प्रश्नों को हम इस वीडियो में करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर अभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करिएगा। तो इक्यावन है, श्री यतीन्द्र नाथ दास एक स्वतंत्रता सेनानी ने जेल में कितने दिन भूख हड़ताल के बाद, बासठ तिरसठ पाँसठ दिन की हड़ताल के बाद इन्होंने अपना शरीर त्याग दिया था। तो ये इक्यावन का हो जाएगा हमारा बी। अगला है, पंजाब केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? पंजाब केसरी जो है इनको लाला लाजपत राय को कहा जाता है। पंजाब केसरी बावन का हो जाएगा हमारा ए। अगला तिरपन, सन अठारह सत्तावन क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? शुरुआत हुई कहाँ से हुई थी? सॉरी, अठारह सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कहाँ से हुई थी? मेरठ से हुई थी। डी विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित को कालानुक्रम में लगाइए। बंगाल विभाजन जो था हमारा ये 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था। और चौरी चौरा कांड जो था, चौरी चौरा कांड जो था 4 फरवरी 1922 में। और प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो था ये 12 नवंबर 1930, 12 नवंबर 1930 को हुआ था। यानी क्रम से ही ये लगे हुए, एक दो तीन हो जाएगा। ए विकल्प सही हो जाएगा, चौवन का हो जाएगा हमारा ए। अगला नमक सत्याग्रह। नमक सत्याग्रह क्या है? ने भारतीय नागरिकों को नमक बनाने के लिए प्रोत्साहित किया। पचपन का पूछ रहा है, कौन सा सही होगा? पचपन का सरकार को दिखा दिया कि भारतीय अनुचित कानूनों को तोड़ देंगे। बी वाला विकल्प सही हो जाएगा इसका। रियासत झांसी को भारत के राष्ट्र में, भारत के जो ब्रिटिश साम्राज्य का अंग बनाया गया था, किस आधार पर बनाया गया था ये पूछ रहा है। तो ये किस आधार पर बनाया गया था? ये बनाया गया था राज्य अपहरण नीति, व्यपहरण व्यपकरण की नीति जो थी लॉर्ड डलहौजी की। ए विकल्प से हो जाएगा छप्पन का। महात्मा गांधी ने अपनी दांडी यात्रा कहाँ से शुरू की थी? दांडी यात्रा जो महात्मा गांधी ने शुरू की थी सत्तावन का हो जाएगा डी, साबरमती आश्रम से उन्होंने दांडी यात्रा शुरू की थी। चौबीस दिन उन्होंने किया था। गांधी जी ने 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से अपने अठहत्तर अनुयायियों, अठहत्तर अपने जो उनके फॉलोअर्स थे उनको लेकर के किया था। चौबीस दिन बाद वो 6 अप्रैल 1930 को दांडी में पहुंचकर सांकेतिक रूप से नमक कानून को तोड़ा था। तो अगला हो जाएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के आरंभ में ब्रिटिश सरकार के प्रति उनका रवैया। शुरू में रवैया जो था ब्रिटिश सरकार का वो बहुत ही मतलब विनम्र था, मैत्रीपूर्ण हो जाएगा। बी विकल्प सही हो जाएगा। मंगल पांडे ने उनतीस मार्च अठारह सत्तावन को किस अधिकारी को, अंग्रेज अधिकारी पर कहाँ गोली चलाई थी? तो ये 59 का हो जाएगा हमारा सी, बैरकपुर छावनी की बात है।
कैबिनेट मिशन 23 मार्च 1946 को भारत आया, इसके सदस्य कौन नहीं थे? तो कैबिनेट मिशन जो था 29 मार्च 1946 को भारत आया था। कैबिनेट मिशन के सदस्यों में sir Stafford Cripps, Shri A B Alexander और पैथिक लॉरेंस शामिल थे। इसका मतलब कौन नहीं था इसमें? साइमन नहीं थे। बी विकल्प सही हो जाएगा। मुस्लिम लीग द्वारा प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस जो, ये बहुत ही खतरनाक दिवस था और इसमें बहुत ही मतलब बहुत ही लोगों की हत्याएं हुई थी, बहुत ही इसमें निर्मम रूप से हत्याएं हुई थी। तो ये कब मनाया गया था? ये बीस सोलह अगस्त 1946 को मनाया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन बिहार में कहाँ संपन्न हुआ? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का बिहार में प्रथम अधिवेशन कहाँ पे संपन्न हुआ? तो ये बासठ का हो जाएगा सी, गया में पहला अधिवेशन। लोकमान्य की उपाधि से बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य कहा जाता है, बहुत ही फेमस है, बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड में किस राजनीतिक दल की सरकार थी? तो चौंसठ का हो जाएगा ए, लेबर पार्टी की सरकार थी। ब्रिटेन में जो थे प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली जो थे उस समय हाउस ऑफ कॉमन्स में 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को घोषणा करते हुए अंग्रेज जून 1948 के पहले उन्होंने क्या कहा था कि जून 1948 के पहले ही उत्तरदायी लोगों को सत्ता हस्तांतरित के उपरांत भारत छोड़ देंगे। लेकिन जून से पहले उन्होंने सैंतालीस में ही, एक साल पहले ही, लगभग काफ़ी समय पहले ही उन्होंने देश को आज़ाद करने की घोषणा कर दी थी। इस पर भी बहुत चर्चाएं हैं। गांधी को सर्वप्रथम महात्मा किसने कहा था? गांधी को राष्ट्रपिता तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, लेकिन महात्मा की उपाधि जो गांधी को दी थी वो की दी रविंद्रनाथ टैगोर ने। अठारह सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? भारत का गवर्नर जनरल अठारह सौ सत्तावन में जो था लॉर्ड कैनिंग था। बी विकल्प सही हो जाएगा। वह कौन व्यक्ति था जिसने क्रीमिया के युद्ध तथा अठारह सत्तावन की क्रांति दोनों में भाग लिया? तो ये अजीमुल्ला खां थे। डी विकल्प सही हो जाएगा। अमृता देवी ने किसके लिए अपनी जान दे दी थी? अमृता देवी जो थी, इन्होंने, ये एक राजस्थान में कास्ट होती है, बिश्नोई कास्ट से आती थी, और इन्होंने 1730 में अपनी तीन पुत्रियों समेत और तीन सौ तिरसठ और अन्य बिश्नोई जाति के लोग थे, उन्होंने सबने पेड़ों की सुरक्षा के लिए जोधपुर के महाराजा थे उनके द्वारा ये पेड़ काटे जा रहे थे, उसी के विरोध में उन्होंने जान दे दी थी अपनी तीन पुत्रियों सहित। ये 1730 की घटना है और ये खेजड़ी का पौधा था। ए विकल्प सही हो जाएगा। 9 अगस्त को क्रांति दिवस के रूप में मनाते हैं क्योंकि ये है, 9 अगस्त को क्या हुआ था? 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्ताव की स्वीकृति। सी विकल्प सही हो जाएगा, उनहत्तर का सी हो जाएगा। महात्मा गांधी के नेतृत्व में निम्नलिखित में तीन आंदोलन का सही क्रम क्या है? चंपारण आंदोलन 1917, असहयोग आंदोलन 1920 और डांडी 1930। तो इसका मतलब जो क्रम से लगे हुए हैं इनका भी हो जाएगा 1 2 3, तो 70 का हो जाएगा हमारा डी, 70 का हो जाएगा डी। 71 चिपको आंदोलन, 71 क्या है, चिपको आंदोलन जो था पेड़ों की कटाई रोकने के लिए किया गया एक महत्वपूर्ण आंदोलन था। इस आंदोलन के अंतर्गत 26 मार्च 1974 को उत्तराखंड में वनों की शांति और अहिंसक विरोध प्रदर्शन किया गया था। इसका जो मुख्य नेतृत्व जो किया था सुंदरलाल बहुगुणा ने किया था। इसका उद्देश्य था पेड़ों की कटाई को रोकना। इसके लिए महिलाएं जो थीं वृक्षों को चिपक कर खड़ी हो जाती थीं जब भी कोई काटने आता था। तो इसमें जो हमारा उत्तर हो जाएगा, इसमें जब चिपको आंदोलन के इसके कूट कूट दिया हुआ है उसको नीचे चुनना है। तो चार में से कौन कौन से सही हो जाएंगे, इसमें हो जाएंगे हमारे वृक्षों की कटाई हेतु रोकने पर्यावरण आंदोलन था, ये सही हो जाएगा। पारिस्थितिकी आर्थिक शोषण का प्रश्न उठाया, ये सही हो जाएगा। ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो एक और दो हो जाएगा। तो कहने का मतलब हो जाएगा इकहत्तर का हो जाएगा हमारा सेवेंटी वन का हो जाएगा हमारा ए, एक और दो सही है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अधीन भारतीय ईसाइयों तथा आंग्ल भारतीयों के प्रतिनिधित्व के पृथक निर्वाचक मंडल बनाया गया? भारत सरकार अधिनियम 1919 के अंतर्गत प्रांतों में द्वैध शासन लागू किया गया। इसी के तहत जमींदारों तथा भारतीय उद्योगपतियों के लिए विशेष निर्वाचन क्षेत्र का गठन किया गया था तथा मुसलमान, सिखों और भारतीय ईसाइयों के लिए भी पृथक निर्वाचन मंडल का व्यवस्था की गई। तो बहत्तर का हो जाएगा सी। इंडियन नेशनल कांग्रेस का संस्थापक ये यो ह्यूम, बी विकल्प सही हो जाएगा तिहत्तर का। अगला, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है अठारह सौ सत्तावन केंद्र के नायक? चौहत्तर का क्या हो जाएगा? लखनऊ में बेगम हजरत महल ने किया था, बरेली में खान बहादुर खान ने किया, झांसी में रानी लक्ष्मण, आरा में किया था कुंवर सिंह ने, आरा बिहार में कुंवर सिंह ने किया था, मंगल पांडे ने नहीं किया था, तो यही गलत है। तो उत्तर हो जाएगा हमारा डी। निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बना? तो ये था आनंद मठ, डी विकल्प सही हो जाए। बंकिम चंद्र चटर्जी का आनंद मठ जो था बंगला भाषा का एक उपन्यास है जिसकी रचना बंकिम चंद्र चटर्जी जी ने अठारह सौ बयासी में की थी। इस कृति का भारतीय स्वतंत्रता संग्राम और स्वतंत्रता क्रांतिकारियों पर गहरा प्रभाव पड़ा था। जो हमारा राष्ट्रीय गीत जो है वंदे मातरम, वो भी इसी से लिया गया। और सन्यासी विद्रोह जो हुआ था सत्रह सौ तिहत्तर में, उसका वर्णन इस इस किताब में दिया गया है। ये भी पूछा जाता है कि सन्यासी आंदोलन का वर्णन जो सत्रह सौ तिहत्तर में हुआ था उसका किस किताब में है, तो ये आनंद मठ में है जो उन्होंने लिखी है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक, रिपीट हो गया, ए विकल्प सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष? प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर।
निम्नलिखित में से किस राष्ट्रवादी नेता ने जर्मनी और ब्रिटेन के युद्ध को ऐसे दैवीय अवसर के रूप में देखा कि भारतीयों को लाभान्वित कर सकता था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये थे सुभाष चंद्र बोस। सी विकल्प सही हो जाएगा। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा कि वह प्राकृतिक वातावरण को संरक्षित रखने तथा उसे सुधारने का प्रयास करे, जिसमें वन, झील, नदियां एवं वन्यजीव शामिल हैं तथा सभी जीव जंतुओं के प्रति प्रेम की भावना रखे। संविधान की कौन सी धारा में उल्लिखित है? तो ये हो जाएगा कौन संविधान की कौन सी धारा में ये बात उल्लिखित है, तो ये हो जाएगा हमारा धारा इक्यावन ए जी। लंदन में आयोजित निम्नलिखित में से किस गोलमेज सम्मेलन में सत्र में गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि, केवल एक गोलमेज सम्मेलन में उन्होंने भाग लिया था, और वो कब हुआ था? ये हुआ था सत्तर सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस से एक दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस तक। बी विकल्प सही हो जाएगा। अस्सी का हो जाएगा बी विकल्प। बारिंद्र कुमार घोष के क्रियाकलापों ने एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन को बंगाल में जन्म दिया था, तो इस संगठन का नाम था अनुशीलन समिति। डी विकल्प सही हो जाएगा। गांधी जी ने दांडी समुद्र पर नमक कानून कब तोला तोड़ा? तो नमक कानून का उल्लंघन जब किया था, जब वहां पहुंचे थे छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस को पहुंचे थे, तो बी विकल्प सही हो जाएगा। बारह मार्च से स्टार्ट की थी उन्होंने। अगला हो जाएगा, निम्नलिखित स्थानों में कहाँ महात्मा गांधी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह प्रारंभ किया? तो सत्याग्रह की अगर बात करें तो सबसे पहले उन्होंने चंपारण में किया था, बिहार में। डी विकल्प सही हो जाएगा। वहाँ के किसान थे एक राजकुमार शुक्ला, उन्होंने ही इनको बुलाया था। कुंवर सिंह ने सन अठारह सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत में किया था? आरा बिहार में किया था। ए विकल्प सही हो जाएगा। गांधी जी का डांडी मार्च यहाँ से प्रारंभ हुआ, कहाँ से हुआ? अहमदाबाद। पचासी का हो जाएगा अहमदाबाद। बिहार में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया? तो सैडलर विश्वविद्यालय आयोग जो था वो 1917 में किया था। बी विकल्प सही हो जाएगा। जलियांवाला में गोली मारने का आदेश किसने दिया था? तो ये था डायर। सी विकल्प सही हो जाएगा। इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने की थी? तो अट्ठासी का हमारा हो जाएगा बी, रास बिहारी बोस ने। अगला, उस भारतीय का नाम क्या था जिसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो ये थे हमारे भीमराव अंबेडकर, जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। बी विकल्प सही हो जाएगा। पूर्ण स्वराज की प्राप्ति की घोषणा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में हुई थी, कब हुई थी? वही लाहौर अधिवेशन में हुई थी। और ये अधिवेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में। प्रसिद्ध नारा इंकलाब जिंदाबाद किसने दिया था? तो ये सरदार भगत सिंह ने दिया था। सी विकल्प सही हो जाएगा। 1913 में सैन फ्रांसिस्को में स्थापित हिंदुस्तान गदर पार्टी के अध्यक्ष सोहन सिंह भाकना थे। सी बी विकल्प सही हो जाएगा। किसके नेतृत्व में भारत का स्वतंत्रता संघर्ष का जन आंदोलन बना? गांधी जी के हो जाएगा। बी विकल्प सही हो जाएगा। ब्रिटिश सरकार ने कौन सा कानून पारित किया जिसके अंतर्गत सरकार को यह अधिकार व शक्ति मिली कि वो लोगों को बिना बताए कोई मुकदमा चलाए गिरफ्तार कर आतंकी होने के संदेह मात्र के आरोप के कैद खाने में डाल देती थी? तो ये कौन सा कानून था?
ये कानून था हमारा रोलेट एक्ट, बी विकल्प सही हो जाएगा। वर्ष 1920 में महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने दी थी। गांधी जी ने करो या मरो का नारा या मंत्र कब दिया था? तो ये 8 अगस्त 1942 को कांग्रेस का अधिवेशन मुंबई में हुआ। महात्मा गांधी ने समिति के समक्ष अंग्रेज भारत छोड़ो का प्रस्ताव रखा था, जिसे सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया था। इसी बीच में उन्होंने करो या मरो का प्रसिद्ध नारा दिया था। 8 अगस्त 1942 को दिया था भारत छोड़ो आंदोलन। तो छियानवे का हो जाएगा सी। निम्नलिखित पैराग्राफ पर विचार करिए। वह साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन करने के दौरान लाहौर में पुलिस लाठीचार्ज में गंभीर रूप से घायल हो गए, जिसके कारण उनकी बाद में नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस में मृत्यु हुई। इसके पश्चात ब्रिटिश अधिकारी जो कि उन पर लाठीचार्ज के जिम्मेदार उसको उसको भगत सिंह और राजगुरु ने गोलियों से भून डाला। उपयुक्त पैराग्राफ किसको संदर्भित करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सब जानते हैं, समझ गए होंगे। ये लाला लाजपत राय को संबोधित करता है। सत्याग्रह के तीन स्वरूप कौन से हैं? तो सत्याग्रह के तीन स्वरूप जो हैं, असहयोग, सविनय, अवज्ञा, यानी विनय के साथ आज्ञा माननी नहीं है, असहयोग सहयोग नहीं करना उनके काम में, और बहिष्कार करना। लॉर्ड कर्जन ने वायसराय होने के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी घटना नहीं घटी थी? जो इसमें बंगाल विभाजन हुआ था लॉर्ड कर्जन के समय पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई थी, द्वितीय दिल्ली दरबार, तीनों ये हुए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के समय जो था लॉर्ड डफरिन था, अठारह सौ पचासी में वायसराय जो था लॉर्ड डफरिन था। तो डी विकल्प इसका सही हो जाएगा। अगला सौवां है, निम्नलिखित में से कौन सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज का सदस्य नहीं था? तो इनमें से कौन नहीं था? जी एस ढिल्लो नहीं थे, बाकी तीनों थे। गांधी जी के अनुसार सत्याग्रह किसका रूप धारण कर सकता है? क्रांति का। डी विकल्प सही हो जाएगा। किसने कहा बंगाल की एकता एक शक्ति है, बंगाल के विभाजन से कई भिन्न राहें दम तोड़ देंगी? ये जिसने किया होगा बंगाल विभाजन उसी ने कहा होगा, और किसने किया था? लॉर्ड कर्जन ने। तो बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला है क्रिप्स मिशन कब भारत आया? क्रिप्स मिशन जो था भारत में 1942 में आया। सी विकल्प सही हो जाएगा।